पैर हमारे शरीर का ऐसा अंग होता है जिस पर पूरे शरीर का भायर रहता है अगर ये जरा सा भी तक प्लीफ में हो तो आपको चलने में परिशानी हो जाती है पैर मानव शरीर का इसलिए भी महत्वपूर्ण अंग है क्योंकि अगर शरीर में कोई दिक्कत हो तो पैर उसका संकेथ हमें पहले ही दे देता है हलंकि पैर जितने मजबूत होते हैं बिमारियां भी उतनी ही जल्दी घेर लेती है पैरों में दर्द गठिया, औस्टीपोरोसिस, जोडों में फ्रेक्चर, मसल्स में क्रैम्स या किसी अंदरूनी चोट के कारण ही नहीं होता बलकि पैरों में दर्द होने के कई अन्यगंबिर कारण भी है त्यावा देर तक खड़े रहना है और फिर चलने की वज़े से पैरों में दर्द की शिकायत होना वैसे तो आम बात है लेकिन अदर आपके पैरों में आए दिन दर्द रहता है और उसके साथ ही कमजूरी भी महसूस होती है तो इस समस्या को हलके में ना ले पैरों में बार-बार होने वाले दर्द से निजात पाने के लिए आम तोर पर लोग डॉक्टर की मिलत लेते हैं लेकिन अगर आप कुछ घरेलू नुसकों का इस्तमाल करके अपने पैरों की देखभाल करेंगे तो आपको इस समस्या से काफी हद तक रहत मिल सकती है और घरेलू नुसकों से किसी तरह के नुकसान का डर भी नहीं रहता गुन-गुने पैनी में नमक डाल कर इसमें 10-15 मिनिट तक पैर रखें ध्यान रखें कि पानी ज्यादा गरम नहीं तो आराम की जगा पैरों में दर्द और भी ज्यादा बढ़ जाएगा इसके लिए एक बाल्टी गरम पानी में दो चम्मच सरका मिलाएं और एक छोटा चम्मच सेंदा नमक मिलाएं अब इस पानी में अपने पैरों को करीब 20 मिनिट के लिए डुबा कर रखें इस मुस्खे से आपको तुरत आराम मिलेगा बर्फ वाले पानी या बर्फ में पैर की सिकाई करें दर्द के साथ इसे पैरों की सुजन भी दूर होती है खास कर लोंग के तेल को सिर दर्द, चोडों के दर्द, एथलिट, फूट और पैरों के दर्द को दूर करने के लिए एक अद्भूत तेल माना जाता है पैरों के दर्द से राहत पानी के लिए लोग के तेल से पैरों में धीरे-धीरे मालिश करें पैरों में दर्द से राहत पानी के लिए सरसों के कुछ बीजों को लेकर पीश लें और फिर इन्हें एक बाल्टी गरम पानी में मिला लें फिर अपने पैरों को इस पानी में 10-15 मिनिट के लिए डाल कर रखें इससे भी आपको आराम मिलेगा